हेलो दोस्तों, welcome to Shiv Shankar chef channel. Shiv Shankar chef channel में आपका स्वागत है। चलिए मैं आपके लेकर आया chicken mongolian का रेसिपी। हाँ फ्रेंड, chicken mongolian घर पे रेस्टोरेंट में कैसे बनाएं, तो चलिए आज देखेंगे Shiv Shankar Chef channel के माध्यम से बहुत ही आसान रेसिपी। तो चलिए फटाफट ये देखिए, हमने सबसे पहले बोनलेस ले लिया हूँ और बोनलेस पीस को सबसे बड़ी बात ये है कि पीसेस हम कैसे बनाएं घर पे सोचते रहते हैं, है ना। तो ये देखिए पीस हम कैसे बनाते हैं। तो एक्चुअली रेस्टोरेंट वगैरह में क्या होता है, हम लोग एक पोर्शन में, मतलब पोर्शन बोलते हैं, जैसे कि एक प्लेट में आठ पीस यूज करते हैं या कोई कोई सिक्स पीस भी यूज करते हैं। तो अपना अपना शेफ लोग को ऊपर डिमांड करता है जो कैसे एक प्लेट में कितना पोर्शन देना चाहिए। मिनिमम आप जैसे कि मान लो आप 150 ग्राम्स का जैसे ले सकते हो। तो ये पीसेस हो चुका है और जिसमें हमने ऐड किया हूँ थोड़ा सा वाइट सॉल्ट, थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट और थोड़ा सा ग्रीन चिली पेस्ट, है ना। और उसका साथ हम मिक्स करने वाला हूँ। ये देखिए एक हमने वन पीस लिया हूँ और उसको मैं सबसे पहले फेंट लेंगे, मतलब मिक्स कर लेंगे। वाइट और येलो कलर का जो होता है ना उसको हम मिक्स कर लेंगे और इसमें मिनिमम वन टेबल स्पून के जैसा हम ऐड करेंगे। कितना? वन टेबल स्पून, ज़्यादा ऐड नहीं करना है क्योंकि पकौड़ा ज़्यादा सॉफ्टनेस हो जाएगा। और इसमें हम थोड़ा सा लाइट सोया सॉस ऐड कर लेते हैं। और एक चीज़ मैं आप लोगों को ज़रूरी सोचना देना चाहता हूँ, ज़रूरी सोचना ये है कि आप लोग वीडियो को बीच में स्किप ना करें और अंत तक देखें। आप सोचते होंगे इससे पहले क्या डाला बोला नहीं ना, लेकिन नहीं, हम इससे पहले वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर और वन टेबल स्पून इसमें हमने मैदा का इस्तेमाल किए हैं। तो आप लोग थोड़ा सा अगर एग्स का कम हो जाए तो उसमें हल्का सा पानी मिक्स कर ले, क्योंकि उसका बाद पकौड़ा जो है बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। और जब भी आप बनाएं तो सबसे पहले पकौड़ा को मैरिनेट करके आप एक मिक्सिंग बाउल में छोड़ दें। तो अब ये देखिए मैं इसका साथ क्या-क्या वेजिटेबल यूज करने वाले हैं। आप लोग सोचते होंगे chicken mongolian में भी कोई वेजिटेबल यूज होता है क्या? हाँ होता है। इसमें हम जैसे कि ऑनियन, ये देखिए कैसे डाइस कटिंग में लिए हैं। मैं इसको पीसेस बना लिया हूँ और इसको एक एक करके बारीक से छुड़ा के रखा हूँ एक प्लेट्स में, क्योंकि सबसे पहले हम मीजा करते हैं। मीजा मतलब सामान रेडी कर लेते हैं। और इसमें देखिए हम रेड कैप्सिकम यूज करने वाले हैं डाइस कटिंग में। हाँ, आप सोचते होंगे अगर मेरा घर पे रेड कैप्सिकम नहीं है तो कैसे बनाएं। सोचने के लिए आप छोड़ दीजिए, आपको बाज़ार में ग्रीन कैप्सिकम आराम से मिल जाते हैं और घर पे प्याज तो होता ही है, आप उससे ही बना सकते हैं। इसमें एक्चुअली रेस्टोरेंट में जब भी हम सर्विंग करते हैं तो उनको हम जिस हिसाब से कॉस्ट लेते हैं उस हिसाब से हमको इसमें वेजिटेबल भी ऐड करना होता है। ये देखिए येलो कैप्सिकम भी हम उसी शेप में काटेंगे जिस शेप में रेड कैप्सिकम और ऑनियन कटिंग किए हैं। और ग्रीन कैप्सिकम भी मैंने काट चुका हूँ।
तो ऐसे ही बारीक बारीक से सारा मीज़ा हम रेडी करेंगे। और ये देखिए, आप लोग सोचते होंगे ये क्या है, नहीं क्या नहीं है, ये एक्चुअली स्प्रिंग ऑनियन है। स्प्रिंग ऑनियन फ्रेश है और कभी भी आप यूज करें तो जैसे ये देखिए हमने सारा वेजिटेबल पहले मैंने वॉश कर लिया हूँ, उसका बाद में काट के एक प्लेट में बारीक बारीक से सारा रेसिपी पहले मैं रेडी कर लेता हूँ, उसका बाद बनाने का भी प्रोसेस ज़रूर दिखलाएंगे। लेकिन वीडियो को प्लीज़ आप लोग स्किप नहीं कीजिएगा और अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि Shiv Shankar Chef channel पे ऐसे ही अच्छा अच्छा कंटेंट आता रहता है। और आप लोग जितने भी नए जैसे कि चैनल पे आए हैं तो मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं जानता हूँ आपको अच्छा रेसिपी देने वाला हूँ और आप लोग Shiv Shankar Chef channel को अगर देख के खुश हैं तो आप लोग इस वीडियो को शेयर करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए ये देखिए हमने एक नॉन स्टिक फ्राई पैन में हमने तेल गरम कर रखे हैं और उसमें बारीक बारीक से सारे चिकन का पीसेस मैंने छोड़ रखा हूँ। अब ये इसको हम फ्राई होने देते कम स्टीम में और ये देखिए एक्चुअली फ्राई भी हो चुका है। आप सोचते होंगे इतना फटाफट कैसे हो गया, क्योंकि वीडियो को हम लेट नहीं करते हुए फटाफट दिखलाना चाहते हैं। और ये देखिए रेस्टोरेंट वगैरह में कैसे हम सारा सामान रेडी करके रखते हैं मीजा करके। तो सबसे पहले हमने एक नॉन स्टिक फ्राई पैन में ये देखिए जिंजर गार्लिक डाल रखा हूँ, जिसमें हमने ऐड किया हूँ ऑनियन और साथ में ऐड किया हूँ जिंजर चॉपिंग किया हुआ। अब इसको हम डाइस चिली भी ग्रीन चिली ऐड किया हूँ, इसको हम थोड़ा फ्राई होने देते हैं। आप सोचते होंगे डाइस ऑनियन दिया है तो ये चॉपिंग क्यों, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, आप चाहें तो इसको जो है मंचूरियन का फ्लेवर में भी मंगोलियन निकाल सकते हैं, जिंजर गार्लिक का फ्लेवर में भी निकाल सकते हैं और चाहें तो आप मिक्स सॉस में भी निकाल सकते हैं। मंगोलियन फूड जो है एक्चुअली ओरिएंटल मिक्स होता है, चाइनीज़ और इंडियन कम्युनिकेशन को मिक्स करके बनाया जाता है, है ना। तो इसमें हमने ये देखिए टमाटर चॉपिंग किया हुआ भी ऐड किया हूँ। तो आप लोग वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा और अंत तक ज़रूर देखिएगा। सारा वेजिटेबल जो हमने काटे थे आपके सामने सारा ऐड कर लिया हूँ और उसको फ्राई कर चुका हूँ, जिसमें हमने इससे पहले थोड़ा सा वाइट सॉल्ट, थोड़ा सा वाइट पेपर और थोड़ा सा ब्लैक पेपर का इस्तेमाल किया हूँ। तो आप लोग भी ऐसे ही स्वाद अनुसार ऐड कीजिएगा। और ये जो हम ऐड किया हूँ ये रहा एक्चुअली शेजवान सॉस, मतलब चिली पेस्ट को जो हम लोग शेजवान सॉस बनाते हैं वो हम ऐड किए हैं। आप सोचते होंगे शेजवान सॉस मिलेगा कहाँ, तो आप लोग मेरा आई बटन में चले जाइएगा, मैं वीडियो दे दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं। चलिए इसमें हमने इससे पहले थोड़ा सा soya sauce, light soya sauce add किया हूँ, थोड़ा सा विनीगर ऐड किया हूँ। अब ये देखिए पकौड़ा को भी हम ऐड कर लिए हैं और इसको अच्छा तरीके से बॉइल्ड होने देंगे। और जिसमें हमने ऐड किया हूँ स्प्रिंग ऑनियन और पानी भी जो ऐड किया हूँ वो चिकन का स्टॉक ऐड किया हूँ, है ना। तो ऐसे ही आप लोग बारीक बारीक से सारा रेसिपी देखते रहे। घर पे Shiv Shankar Chef channel के माध्यम से इतना देखने में खूबसूरत डिश बना के ज़रूर खाएं। और इसमें हमने थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर घोल के इस्तेमाल किए हैं जो इसका थिकनेस आ जाए। तो है ना आप लोगों के सामने बहुत ही आसान रेसिपी। और ये रहा स्टारनेस का, स्टारनेस जो होता है उसका जो मस जो मसाला होता है उसको हमने पाउडर करके इसमें ऐड किया हूँ, जो उसका फ्लेवर जो है बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो ये देखिए बन के तैयार है और गेस्ट के सामने हम कैसे सर्विंग करते हैं। तो आप लोग भी कभी भी किसी मेहमान के सामने गेस्ट में अगर सर्विंग करें तो इसी तरीक़ा से करें। और देखिए देखने में कितना लजीज और खूबसूरत लग रहा है। मैं उम्मीद दिलाता हूँ फ्रेंड आप लोग को खा के भी उतना ही ज़्यादा टेस्टिंग लगेगा, क्योंकि हमने ये चीज़ बनाया हूँ और खा के भी टेस्ट किया हूँ, सच में बहुत ही अच्छा लगा है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। आज के।